Hello friends, you are welcome in million concepts of English. यहाँ हम लिटरेचर और ग्रामर दोनों पढ़ते हैं और कोई भी क्वेरी आपकी बनती है तो आप इस नंबर पर कभी भी कॉल कर सकते हैं, आपके क्वेश्चंस का जवाब दिया जाएगा। आज हम जो पढ़ने वाले हैं वो हैं सिक्स इम्पोर्टेंट लिटरेरी टर्म्स, और ये P लेटर्स की हैं और एम एच अब्राहम से तैयार की गई हैं। Poetic justice, poetic license, pre Raphaelite, problem play, purple patch, Roman a clef. आप जानते हैं कि पहले तो कुछ टर्म में ये पूछा जाता है कि इन टर्म्स को कॉइंड किसने किया, एक। दूसरा इसका मीनिंग भी पूछा जाता है। तो इन सारी बातों को जानेंगे। चलिए शुरू करते हैं। बात करते हैं Poetic Justice की। देखिए, Poetic Justice जो है, पहला प्रश्न तो यही बनता है कि इस टर्म को कॉइन किसने किया। तो पोइटिक, जो term poetic justice was coined by Thomas Rymer, जो कि आपके सेवनटीन्थ सेंचुरी यानी लेटर सेवनटीन्थ सेंचुरी के इंग्लिश क्रिटिक हैं टॉमस रेमर। एक प्रश्न तो यही बनता है। Second one, he coined it in his the tragedies of the last age considered, और इसमें इस रचना में भी अपने इस वर्क में with reference to Elizabethan poetic drama, जब एलिजाबेथन पोइटिक ड्रामा का रेफरेंस देते समय उन्होंने इस टर्म को कॉइन किया Poetic Justice. अब क्या होता है Poetic Justice? तो Poetic Justice को समझने के लिए एक बात ध्यान दीजिए, जो जसु करही तसु फल चाखा, यानी कि जो जैसा करता है उसी के अकॉर्डिंग उसका रिजल्ट निकलता है। अच्छे कर्म करोगे तो पुरस्कार मिलेगा और बुरे कर्म करोगे तो पनिशमेंट मिलेगा। यही एक आइडियल जो पोजीशन है वो पोइम के माध्यम से, वर्क के माध्यम से दर्शाई जाती है। इसी को हम Poetic Justice बोलते हैं। तो देखिए क्या डिफाइन किया है वो समझते हैं। The term signifies the distribution at the end of a literary work, यानी कि एक रचना के लास्ट में जो डिस्ट्रीब्यूशन होता है of earthly rewards and punishment, यानी कि रिवार्ड और पनिशमेंट का in proportion of the vice और वर्च्यू इन वेरियस करेक्टर्स, यानी कि जो करेक्टर्स में जो काम करता है उसमें जो वाइसेस होती हैं, जो वर्च्यूज होते हैं, उसी के अनुसार उसको रिवार्ड मिलता है और पनिशमेंट मिलता है। यही, इसी को हम Poetic justice बोलते हैं। तो आप जानते हैं कि ऐसी जो सिचुएशन होती है ये रिवार्ड और पनिशमेंट की according to vice and virtue, तो ये चीज़ आपकी रियल लाइफ में देखने को नहीं मिलती। आपने देखा होगा रियल लाइफ में बहुत लोग बुरा करने वाले भी आराम का जीवन जीते हैं और बहुत अच्छा करने वाले भी खराब जीवन जीते हैं। तो रियल लाइफ में नहीं होता, बल्कि एक आइडियल लाइफ होती है। यही कारण है कि सच जस्टिस इज पोइटिक, कि ऐसा जस्टिस जो होता है वो पोइटिक होता है। आप कह सकते हो आइडियल होता है, यानी कि एक प्रकार का आदर्श स्थापित करने की कोशिश की जाती है। In the sense that it occurs more often in fictional plot of plays than in real life, यानी रियल लाइफ के मुकाबले फिक्शनल प्लॉट में ऐसा हैपन होता है। अगली टर्म है आपकी Poetic License. देखिए लाइसेंस तो जानते ही हैं आप, अनुमति होती है, अधिकार होता है। Poetic license तो आपने खुद देखा होगा कि किसी भी पोइम का जो स्ट्रक्चर होता है, सेंटेंस स्ट्रक्चर कह, कह सकते हो, उसके सिंटेक्स कह सकते हो, वो प्रोज के मुकाबले अलग हटके होता है। तो जॉन ड्राइडन जो कि आपके सेवनटीन सेंचुरी के ड्रामेटिस्ट और पोइट हैं, वो डिफाइन करते हैं the liberty which poets have assumed to themselves in all ages of speaking things in verse which are beyond the severity of prose. यानी कि प्रोज की जो सेवरिटी होती है, कठोरता होती है, यानी प्रोज में छूट नहीं मिलती, तो उसके मुकाबले प्रोज की जो गंभीरता है उसके मुकाबले जो पोइम्स हैं उनमें काफ़ी छूट मिलती है, कहने की छूट मिलती है, तो उसे हम Poetic License बोलते हैं। तो ये किस प्रकार की छूट होती है वो नीचे पढ़ते हैं। देखिए है, in its most common use the term is confined to diction alone.
तो यहाँ पर ये कह रहे हैं कि ये केवल आपके डिक्शन तक सीमित है, यानी कि जो आपकी भाषा है, भाषा शैली है, उस तक सीमित होता है। तो to justify poets departure from rules and conventions of standard spoken and written prose, यानी कि जो आपकी स्पोकन और रिटन प्रोज होती है तो हर प्रोज का एक सेंटेंस स्ट्रक्चर होता है, उसका सिंटैक्स होता है, उसका जो फ्रेजोलॉजी अलग होती है, तो उसका जो स्टैंडर्ड होता है उससे आप अलग नहीं हट सकते। लेकिन पोइम में इससे जो पोइट होता है वो अलग हटकर लिखता है, तो ये उसको छूट मिलती है। In the matter such as syntax, word order, the use of archaic और न्यू कॉइन वर्ड, तो इसमें सिंटैक्स बदल सक-, बदल देता है, वर्ड ऑर्डर बदल देता, देता है पोइम में, तो ये सब उसको छूट मिली होती है, इसी को हम Poetic License बोलते हैं। तो उसमें वो आपके पुरातन वाले या नए शब्दों का प्रयोग कर सकता है। और कह रहा है the conventional use of eye rhymes, eye rhymes का भी प्रयोग कर देता है। तो आई राइम का मतलब होता है दिखने में, आंखों को दिखने में राइम जैसी लगती हैं, जैसे विंड और विंड, डॉटर और लाफ्टर, आई राइम बोलते हैं इनको। नेक्स्ट है प्री राफेलाइट्स। देखिए ये प्री राफेलाइट ब्रदरहुड के नाम से इसको जानते हैं। यहाँ क्वेश्चन जो लिया जाता है कि प्रे, प्री राफेलाइट ब्रदरहुड का जो मूवमेंट था किसने शुरू किया, तो ये रहे हैं आपके दांते गैब्रियल रोसेटी, यानी डीजी रोसेटी ने 1848। तो 1848 आप डेट याद रखेंगे, ईयर याद रखेंगे। और किसने शुरुआत की, तो ये इंग्लिश आर्टिस्ट थे Dante Gabriel Rossetti, William Holman Hunt और जॉन मिलियस, इन्होंने इसको, इस ग्रुप की शुरुआत की। क्या एम था, एम को जानते हैं। देखिए यहाँ बात हो रही है प्री राफेलाइट, तो नेचुरल है कि राफेल रहे हैं आपके इटालियन पेंटर राफेल, अठ चौदह सौ तिरासी से लेकर 1520 इनका जो टाइम पीरियड है। तो ये आपके कौन रहे हैं, ये आपके रहे हैं पेंटर। तो इन, इनसे पहले जो पेंटिंग रही है, जो ललित कला रही है, उसके बारे में, उस कला को जागृत करने के लिए इस ग्रुप को जो है शुरू किया गया था। अब पढ़ते हैं, the aim was to replace the Regaining academic style of painting, यानी कि जो इस समय पेंटिंग की एकेडमिक स्टाइल थी, जो प्रचलित शैली थी, जो प्रचलित शैली थी, उसको रिप्लेस करके by a return to the truthfulness, simplicity and spirit of devotion, यानी कि वो स्पिरिट को लौटाना जो राफेल से पहले थी, जिसमें ट्रूथफुलनेस थी, जिसमें सिंप्लिसिटी थी और स्पिरिट ऑफ डिवोशन यानी कि भक्ति की भावना थी, उसको स्थापित करना था, which they attributed to Italian painting. तो इटालियन पेंटिंग को इन लोगों ने एट्रीब्यूट किया और ये कौन सी थी? राफेल से पहले। और राफेल का जो पीरियड माना जाता है वो इटालियन साहित्य में रेनेसां का पीरियड माना जाता है। तो समझ गए होंगे इन्होंने किस पेंटिंग को रिवाइव करने की कोशिश की। अब आता है सेकंड, जो फोर्थ में है, Problem Play. देखिए Problem Play की बात करते हैं तो यहाँ प्रश्न बनता है कि Problem Play को पॉपुलराइज किसने किया? तो Problem Play को पॉपुलराइज किया जो नॉर्वेन प्ले राइट रहे हैं हेनरिक इब्सन। पूछा जाता है ये, तो हेनरिक इब्सन ने इसको पॉपुलराइज किया। इनके ड्रामा का नाम पूछा जाता है, वो अभी नीचे पढ़ेंगे, डॉल्स हाउस है। तो क्या होते हैं Problem Play? कह रहे in problem play the situation faced by the protagonist, यानी कि प्रोटागोनिस्ट के द्वारा जो सिचुएशन फेस की जाती है, यानी कि कोई भी बुराई हो सकती है उसके जीवन की, is put forward by the author as a representative instance of the contemporary social problem. तो इनको जो प्रॉब्लम आपका प्रोटागनिस्ट फेस करता है तो वो प्रॉब्लम पूरी समकालीन सोसाइटी का एक प्रतिनिधित्व करती है, रिप्रेजेंटेशन करती है। तो ऐसे प्लेज को Problem Plays कहते हैं। चाहे आपकी, हम इसमें वर्तमान में ले लें, डॉरी सिस्टम हो सकता है और बहुत सारी, अ, अंधविश्वास हो सकता है, बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं, वेश्यावृत्ति हो सकती है। तो ये जो कंटेम्प्रेरी सोसाइटी की जो प्रॉब्लम थी उनको शो ऑफ करना होता था। तो हेनरिक इब्सन का जो डॉल्स हाउस है, जिसका दूसरा नाम है द मोरलिटी ऑफ प्रोस्टिट्यूशन, यानी कि आपकी वेश्यावृत्ति की नैतिकता, इसका दूसरा नाम है। Regarded as a typical product of the economic arrangement in the capitalist society. तो उस समय जो सोसाइटी थी वो पूंजीवादी थी और पूंजीवादी सोसाइटी में जो धन का डिस्ट्रीब्यूशन होता है, जो अरेंजमेंट होता है, वो काफ़ी भेदभाव भरा होता है। गरीब ज़्यादा गरीब होता है और अमीर ज़्यादा अमीर होता है। इस के कारण जो बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं, वेश्यावृत्ति की प्रॉब्लम है, भीख मांगने की प्रॉब्लम्स है, चोरी की प्रॉब्लम्स हैं, ये सारी प्रॉब्लम्स जागती हैं। तो इन्होंने वेश्यावृत्ति की प्रॉब्लम्स को इसमें जो है हाईलाइट किया है। और जॉर्ज बर्नार्ड शॉ का प्ले है Mrs Warren's Profession, Mrs Warren's Profession 1898 की रचना है। तो ये भी आपका Problem Play है जीबी शाह का। तो इसमें जो racial और ethnic relations in present day America, America में जो जातीय और नस्लीय भेदभाव को इस प्ले में दर्शाया गया है। अब ये जो पैसेज है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, जो कहते हो मैंने उस वहाँ से उठा लिया है, तो आप ध्यान रखें इसमें क्या कहा गया है। यहाँ प्रश्न पूछा जाता है कि Problem Play देखिए हेनरिक इब्सन ने पॉपुलराइज किया है, लेकिन अब विलियम शेक्सपियर में कैसे, तो विलियम शेक्सपियर की कुछ कॉमेडीज़ हैं जिनको बिटर कॉमेडीज़ के नाम से जानते हैं। इसमें है Troilus and Cressida, Measure for Measure and All's Well That Ends Well. ये तीन इनकी कॉमेडी हैं। इन कॉमेडी को बिटर कॉमेडीज़ के नाम से भी जानते हैं। और ये जो प्ले हैं इनके Problem Play के नाम से जाने जाते हैं। ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है क्योंकि ऐसे प्रश्न पूछे गए थे लास्ट ईयर 2021 के टीजीटी में, तो इस पर भी आप तैयार रहिए कि पूछा जाएगा कि Troilus and Cressida, Measure for Measure, All's Well That Ends Well, एक और नाम ले दिया जाएगा। अब पूछा जाएगा विलियम शेक्सपियर के इन प्लेज में कौन सा प्ले Problem Play नहीं है, या इनमें से कोई ले लिया जाएगा तो पूछा जाएगा इनमें से कौन सा प्ले Problem Play की कैटेगरी में आता है। समझ गए होंगे। Which explore ignoble aspect of human nature, तो इन प्ले में जो ह्यूमन नेचर के इग्नोबल एस्पेक्ट हैं, यानी कि बुरी भावनाएँ हैं, उनको इसमें दर्शाया गया है। In which the resolution of the plot seems many readers to be problematic, तो कई पाठकों के द्वारा जो प्लॉट है वो प्रॉब्लमेटिक दिखाई देता है। In that it does not settle और solve except superficially the moral problems raised in the play. तो प्ले में जो मोरल प्रॉब्लम्स उठाई जाती हैं तो उनका कोई सॉल्यूशन नहीं दिया जाता, बल्कि सतही तौर पर उनको वहीं का वहीं छोड़ दिया जाता है।
तो यहाँ पर जो बताया वो ध्यान रखना कि प्रॉब्लम प्लेज के नाम ध्यान रखेंगे आप। फिर है आपका purple patch. Purple patch ध्यान दीजिए, purple patch. तो पहले तो समझ लीजिए पैच हिंदी में बोलते हैं पैबंद, या आप कह सकते हो कोई अगर आपका कपड़ा फट जाता है, उस फटे हुए कपड़े पर बहुत सारे लोग देखे होंगे आपने स्टिकर लगा लेते हैं या उसको रफू करा लेते हैं। तो ये सारा जो चीज़ होती है वो आपकी पैचिंग कहलाती है। और purple patch, purple patch का यहाँ अर्थ है सपोज कि ये कोई भी पैसेज है, ये आपका चाहे प्रोज का हो सकता है या पोइट्री का हो सकता है, ये पैच, इसमें पैसेज में कहीं भी कोई आप जो राइटर है उसको कमी दिखाई देती है तो वो इसमें फिगरेटिव लैंग्वेज प्रयोग करेगा, कोई अलग डिक्शन प्रयोग करेगा या इसमें अलंकारों जैसे रिपीटेशन प्रयोग करेगा। तो इसके द्वारा वो अपने पैसेज को इफेक्टिव बनाने की कोशिश करता है, इंप्रेसिव बनाने की कोशिश करता है। तो ऐसे इम्प्रेसिव, इम्प्रेसिव बनाने के चक्कर में जो उसका कंटेक्स्ट होता है वो थोड़ा सा हट जाता है। तो ऐसी सिचुएशन को purple patch कहते हैं। अब पढ़ते हैं क्या लिखा है इसमें। It signifies a marked heightening of style in rhythm, diction, repetition and figurative language that makes the passage, verse or prose, especially a descriptive passage, stand out from its context. तो इसमें रिदम के द्वारा, रिपीटेशन के द्वारा, फिगरेटिव लैंग्वेज के द्वारा, चाहे वो आपका पैसेज वर्स का हो यानी कि कविता हो सकती है या प्रोज हो सकता है, तो उसके एक अंश को विशेष रूप से क्या करते हैं, उसके अलंकारिक भाषा के द्वारा उसको हाइटनिंग, ऊंचाई पर पहुंचाया जाता है, उसको इंप्रेसिव बनाने की कोशिश की जाती है। तो ऐसी सिचुएशन में क्या होता है, stand out from its context. तो ऐसे में जो अप, उसका जो संदर्भ होता है उससे थोड़ा हट जाता है। तो ये होता है purple patch. तो purple patch का जो इजी लैंग-, इजी डेफिनेशन है वो ये है, an over written passage in which the writer has strained too hard to achieve an impressive effect. तो इसमें ओवर रिटन पैसेज होता है जिसमें राइटर जो है वो ओवर राइटिंग करता है ताकि उसका जो इंप्रेसिव इफेक्ट उत्पन्न किया जा सके बाय इलेबोरेट फिगर और अदर मीन, चाहे वो फिगरेटिव लैंग्वेज प्रयोग करे, चाहे वो उसके सेंटेक्स को चेंज करे, चाहे रिपीटेशन का यूज करे, किसी के द्वारा वो इंप्रेसिव बनाने की कोशिश करता है।
और ये फ्रेज जो है लैटिन फ्रेज है, Purpureus Pannus was first use by Roman जो पोइट है हॉरेस, उनकी रचना है आर्स पोइट का, उसमें इसको यूज किया गया है to denote an irrelevant and excessively ornate passage, यानी कि जो इरिलेवेंट है, जो तुक नहीं बैठती और ओवर इलेबोरेट पैसेज के बारे में उसमें बताया गया है। लास्ट है रोमन अ क्लेफ। तो रोमन अ क्लेफ, देखिए क्लेफ का अर्थ होता है की, चाबी, तो इसका अर्थ पूछा जा सकता है। तो इसका अर्थ है रोमन अ क्लेफ का, फ्रेंच में इसका अर्थ है नोबेल विदे की। पहले बात ये फ्रेंच वर्ड है और क्लेफ का, आ क्लेफ का अर्थ होता है आ की और पूरे का अर्थ होता है नोबेल विदा की, ये भी पूछा जा सकता है। सेकंड क्या है इसका यूज वो पढ़ते हैं। देखिए क्या है, Roman à clef is a work of prose fiction, यानी कि प्रोज फिक्शन का वर्क है, in which the author expects the knowing reader to identify despite their altered names actual people of the time. समझ लीजिए, इसको समझाने की कोशिश करते हैं। देखिए इसमें प्रोज वर्क में ए नाम का कोई व्यक्ति है और काफ़ी फेमस है। अब इसको किसी एक्स नाम से रख करके इसको हम प्ले में, नॉवेल में यूज करते हैं और रीडर जो है वो पहचान जाते हैं कि ए के बारे में बात हो रही है। तो कह सकते हैं किसी के उपनाम यार ऐसे कोई आजकल में देखा गया किसी का नाम पप्पू रख दिया गया, किसी को गोदी मीडिया रख दिया गया, किसी को कुछ रख दिया गया है। तो इससे आप समझ जाते हैं कि गोदी मीडिया की बात हो रही है, किसकी बात हो रही है, और फेंकू की बात हो रही है, किसकी बात हो रही है, या हम कहें पप्पू की बात हो रही है, किसकी बात हो रही है, यानी कि कोई लोग समझ जाते हैं। तो ये इसलिए होता है ताकि कोई आरोप ना लगा पाए। भाई ये तो किसी को भी कह सकते हैं, भाई किसी को भी गोदी मीडिया कह सकते हैं। तो इस प्रकार जो क्या होता है, जो writer expects of knowing readers identity, तो राइटर से उम्मीद की जाती है कि वो रीडर की आइडेंटिटी पहचान ले कि किसके बारे में बात हो रही है, डिस्पाइट देयर अल्टर्ड नेम्स, हालांकि उनके बदले हुए नाम के बावजूद, actual people of the time. तो अब रचनाएं देखिए, ये रचना है the mode was begin in seventeen century France with novel such as Madeleine de Saussure, Le Grand Cyrus. तो इस, ये आपका नॉवेल है, इसमें इस मोड का यूज किया गया है। अगला है इंग्लिश एग्जाम्पल है टॉमस लव पीकॉक का नाइटमेयर एबे। तो इसमें कॉलरिज, बैरन और शैली को नाम बदल करके प्रयोग किया गया है। और एंटरटेनिंग कारिकेचर, कारिकेचर का मतलब होता है कार्टून, तो कार्टून के तौर पर इन पोइट्स को इसमें यूज किया गया है। एडोल्फ हक्सले की रचना है पॉइंट काउंटर पॉइंट। तो इस पॉइंट, पॉइंट काउंटर पॉइंट में भी उस जमाने के राइटर रहे हैं डी एच लॉरेंस, क्रिटिक रहे हैं मिडल्टन म्यूरे और राइट विंग पॉलिटिकल एक्सट्रीमिस्ट रहे हैं ऑसवाल्ड मोस्ले। तो इनको भी इसमें मॉकरी की गई है, उन पर जो है व्यंग्य किया गया है, सटायर किया गया है। तो उम्मीद कर रहे हैं ये आपको टर्म्स पसंद आई होगी। Thank you, all the best.